नमस्कार दोस्तों, क्लास सेवन्त, मारा स्टेट बूर्ड मैथेमेटिक्स चप्ट नूबर 3, HCF and LCM प्रेक्टिस इट 13, क्वेशन नूबर 1, Find LCM, उसमें क्वेशन नूबर 7 अभी चल रहा है 6 तक क्वेशन इसके पहले के वीडियो में हो चुके हैं तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को अनौरोद है कि चैनल को सबस्क्राइब करें लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और बेल आइकान प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन्स मिल जाएं तो हमें LCM find करना है, तो LCM के लिए हमने जो method ली थी इसके पहले वीडियो में वही method से हमें यहां पर LCM find करना है, पहले इन दोनों नुमबर को जिस भी नुमबर से divide होगा उन से हमें यहां पर divide करना है, तो unit plus में देखे 5 5 है, तो 2 से divide नहीं होगा 3 से चेक करना है, 5 plus 1, 6, 9 plus 1, 10 plus 5, 15, तो 6 को और 15 दोनों को भी 3 से divide होता है तो जो prime numbers है, 2, 3, 5, 7, इन से हमें चेक करना है कि पहले divide होता है, कि 2 से नहीं होगा, तो 3 से करना है 3 से नहीं होगा तो 5 से अब यहाँ पे 3 से डिवाइड होता है तो इसलिए हमें इन दोनों नंबर्स को 3 से डिवाइड करना है तो 3 से डिवाइड करेंगे 3 3 जा 9 10 माइनस 9 1 3 5 जा 15 अब 3 6 जा 18 19 माइनस 18 1 3 5 जा 15 अब 35 और 65 इनिट प्लेस में 5 तो 5 से डिवाइड होने वाला है 2 से अब यहाँ पे नहीं होगा 3 से चेक करना है फिर ओर एक बार 5 प्लस 3 8 अब 8 को 3 से डिवाइड नहीं होता तो इसका मतलब 35 को भी 3 से डिवाइड नहीं होगा तो हमें इन दोनों को 5 से डिवाइड करना है अब 7 और 13 इन दोनों को किसी भी नमबर से डिवाइड नहीं होता इसलिए हमें LCM directly find करना है तो LCM कैसे लेना है यहां के numbers left side के और जो यहां पे remaining जो भी factor है यह इन सभी का हमें multiply करना है तो 3 into 5 into 7 into 13 अब इनका multiplication करते समय ऐसे करना है कि जिसे हमें थोड़ी आसानी से multiply हम कर सकें ऐसा multiplication आ जाए अब देखे 3 into 5 15 into 7 multiply कर सकते हैं 15 into 7 करेंगे तो 105 यहां पे आएगा अब 105 को 13 से multiply करिए तो 13 5 जा 65 65 को 5 लिखना है 6 बारो 13 0 जा 0 प्लस 6 यहां पे होगा 6 13 बंजा 13 1365 is the LCM of 105 and 196 अब नेक्स्ट जो question है 8th question तीन नंबर से यहां पे है 12 15 or 45 अब 12 15 45 तीन नंबर्स अगर होते हैं तो तीनों नंबर्स को कौन से नंबर से divide होता है उससे पहले हमें divide करना है फिर दो दो नंबर्स को divide करना है अभी पहले तीनों नंबर्स को 12 15 और 45 को 3 से divide होता है तो 3, 4s are 12, 3, 5s are 15, 3, 1s are 3, 4-3, 1, 3, 5s are 15 आप इसके बाद 4, 5, 15, तीनों नंबर्स को किसी भी नंबर से डिवाइड नहीं होता तो इसलिए हमें दोदर नंबर्स को चेक करना है 4 और 5 को भी किसी नंबर से डिवाइड नहीं होगा लेकिन 5 और 15 को 5 से डिवाइड होता है इन दोनों नंबर्स को तो हमें 5 से डिवाइड करना है और 4 को as it is लिखना है तो 5, 1s are 5, 5, 3s are 15 अब 4, 3 को किसी भी नंबर से डिवाइड नहीं होगा तो हम डिरेटली यहाँ पर LCM लिख सकते हैं अभी 3 into 5 into 4 into 1 into 3 1 की ज़र्वत नहीं है लिखने के 4 into 3 तो अब multiply ऐसे करें 5 into 4 20 आता है 3 into 3 9, 20 into 9, 180 Question number 9 है 63 और 81 अब देखें 63 और 81 दोनों odd number है तो 2 से तो डिवाइड नहीं होगा फिर उसके बाद 3 से चकना है 6 plus 3 9, 8 plus 1 9 3 से इन दोनों को डिवाइड होता है तो 3 2 जा 6, 3 1 जा 3 3 2 जा 6, 8 minus 6 2, 3 7 जा 21 और 21 और 27, 3 के टेबल के नंबर से है 3 7 जा 21, 3 9 जा 27 अब 7 और 9, 7 तो प्राइम है तो अब 7 9 को दोनों को किसी भी नंबर से डिवाइड नहीं होगा तो अब हमें यहाँ पर ग्रूप बना लेना चाहिए LCM के लिए LCM is equal to 3 into 3 into 7 into 9 तो अब देखें 7 into 9 इनका multiplication करिए पहले 63 into 3 into 3, 9 तो 63 को 9 से multiply करिए 9 3 जा 27, बरो 2, 9 6 जा 54, प्लस 2, 56, 5600, 567 यह होगा LCM 63 और 81 का नेक्स्ट जो नंबर से हैं 18, 36, 27 तो 18, 36 और 27 इन तीनो नंबर से को जिस भी नंबर से डिवाइड होगा उससी से हमें डिवाइड करना है तो तीनों को 3 से डिवाइड होता है 3 6 जा 18, 3 जा 3, 3 2 जा 6, 3 9 जा 27 6, 12 और 9 फिर तीनों को 3 से ही डिवाइड होगा 3 2 जा 6, 3 4 जा 12, 3 3 जा 9 अब डिवाइड नहीं होगा तीनों को भी नहीं होगा 3, 4 और 2 क्योंकि 3 से इन दोनों को नहीं होता 2, 4 से होता लेकिन 2 से इसको नहीं होगा 3 को नहीं होगा तो अगर तीनों को ड्योंफ नहीं हो राये तो दोनों को डियूट करना है 2 4 को 2 और 4 को 2 से ड्योंट होगा 2 अन्ज़ वाउन सीठ वड्यों 2, 2 यॖ으면 4 अब 3 ansiटीज रखना है अब 2 3 को ड्योंट होगा 3 1 से तो 1 को लेना ही नहीं 2 और 2 को नहीं हुगा चाहिए यां पर LCM is equal to, 3 into 3 into 2, 3 into 3 into 2. multiplied by 1 की जरुत नहीं है, 2 into 3, यां dapat हमें लिखना है तो 3 into 3, 9, 9 into 2, 18 into 6, 18, 6 of 108, तो LCM होगा 108, इन तीनो नमबर्स का, तो यह LCM होगा मतलब क्या होता है, देखिए, कि अगर 108 को हम तीनो नमबर्स से डिवाइड करेंगे, तो remainder हमें 0 मिलेगा, और यह ऐसा सबसे smallest नमबर है, जिस नमबर को इन तीनो से डिवाइड होगा, मतलब 18 से भी डिवाइड होगा, 36 से भी डिवाइड होगा, 27 से भी डिवाइड होगा, और यह सबसे smallest होगा, इन तीनो नमबर्स से डिवाइड होने वाले जितने भी नमबर्स हैं, उनमें यह सबसे smallest होगा, अब और एक यहाँ वे concept आता है अगर हम 108 का table गिने तो 108 के table में जितने भी numbers आते हैं उन सभी को इन से ढ़ेड होगा 18 से 13 6 से और 27 से मतलब तीनो numbers का LCM यह है LCM के table में जितने भी numbers आते हैं उन सभी को यह जिनका LCM है उन सभी से ढ़ेड होता है तो यह चेक करने के लिए हम एक थोड़ा असान सा एक्जामपल लेंगे सबोस हम नमबर लेंगे 6 और 9 तो 6 और 9 का जो LC माता है 9 to the 18 18 आता है 6 से भी डिवाइड होगा 18 को 9 से भी होगा अब 18 के टेबल में जितनी भी नमबर से 18 to the 36 देकी 36 को 6 से भी चु웁ए होगा 9 से भी होगा 9 4 जा 36 6 जा 36 अब 18 3 जा 54 54 को 6 से भी होगा 6 9 जा 54 9 6 जा 54 9 से भी होगा 8 4 से 72 6 से भी होगा 6 1 जा 6 6 तो जा 12 9 7 जा जा 2 it's a 72 तो 18 के टेबल में जितने भी नमबर साएंगे 18 इन दोनों का LCM है तो इन दोनों से उन सभी को divide होने वाला है लेकिन इसमें सबसे smallest 18 रहेगा यह है LCM, इन दोनों का LCM होगा तो अब next question है question number 2 question number 2 के लिए हमें यहाँ पे एक point मतलब एक concept लेना जरूरी है HCF multiplied by LCM is equal to product of the two numbers जो भी हम दो numbers ले रहे हैं उन दोनों का HCF और उन दोनों का LCM multiply करो तो हमें जो दो नमबर हमने लिए हैं उनका product equal to मिल जाता है मतलब इनका multiplication और इनका multiplication equal होगा एक हमें example से समझ लेते हैं अभी जो हमने 6 और 9 लिया था 6 और 9 इन दोनों का HCF highest common factor कैसे find करना है तो 2 से शुरू करिए 2 से इन दोनों का divide होता है का चेक करिए फिर 3 से फिर 4, 3, 5 से prime numbers लेते जाएए और prime के साथ दूसरे इन नंबर हम चेक कर सकते हैं 4, 6, 8 अब इन में सबसे greatest कौन सा नंबर है जिससे इन दोनों का divide होगा तो यहां पे मिलेगा 3 3 to the 6, 3 to the 9 अब 6 से 6 को divide होता है लेकिन 6 से 9 को नहीं होगा तो इनका HCF होगा 3 अब हमें ELCM find करना है तो ELCM के लिए हमें क्या करना है इन दोनों के table गिनते जाना है 6 का और 9 का और दोनों के table में सबसे जो smallest number मिलेगा वो इनका LCM होगा 9 to the 18 6 to the 18 तो 18 होगा इन दोनों का LCM अब HCF और ELCM का multiply करिए 3 into 18 54 अब हमने लिया है कि product of the numbers numbers देखे 6 और 9 है इनका multiplication करिए 6 into 9 54 आगा है 54 यहाँ पे भी 54 तो यह दोनों जो हैं वो इकोल होते हैं तो इसलिए हमने यहाँ पे लिखा है HCF into ELCM is equal to product of 2 numbers तो यह property हमें है हर question के लिए question number 2 में जितने 5 questions हैं उनमें हमें चेक करना है कि जो numbers दिये गए हैं उनका HCF into ELCM is equal to product of numbers आता है या नहीं तो यह हर बार आएगा ही लेकिन वो ही हमें यहाँ पे चेक करना है तो ठीक है इस वीडियो में इतना ही दोस्तो आगे का वीडियो हम लेंगे अभी मतलब मैं निश्ट कल बना रहा हूँ वो वीडियो कर दोस्तो